हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज सिक्स पॉइंट वन का क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं क्या है। The squares of which of the following would be odd numbers. तो यहाँ पे क्या है, हमारे पास कुछ नंबर्स गिवन हैं और ये पूछा गया है कि किस नंबर का स्क्वायर जो होगा वो ओड नंबर होगा। तो यहाँ पे मैं छोटी सी ट्रिक बताऊंगा आपको कि जिस भी नंबर के लास्ट में ओड नंबर हो, जैसे हमारे पास फोर थर्टी वन है, इसकी यूनिट डिजिट क्या है, ओड है, तो इसका स्क्वायर भी ओड होगा। अगर यहाँ पे देखेंगे हमारी यूनिट डिजिट क्या है, इवन है, तो इसका स्क्वायर क्या होगा, इवन होगा। यहाँ पे ओड है तो ओड होगा इसका स्क्वायर, यहाँ पे इवन है तो इसका इवन होगा। तो यहाँ पे लिखना कैसे है, यहाँ पे देखते हैं। सबसे पहले जैसे फर्स्ट पार्ट है हमारा फोर थर्टी वन है, तो यहाँ पे देखेंगे unit digit of four thirty one is one. Four thirty one की यूनिट डिजिट क्या है हमारी, वन है। यूनिट डिजिट मतलब ending digit. So square of one is one. One का स्क्वायर करेंगे तो क्या होगा, वन ही होगा, और वन क्या है हमारा, ओड नंबर है। One is odd number, odd number, so square of four thirty one is also odd number, odd number. एक तो ये तरीका होता है हमारा, जो हमारी यूनिट डिजिट है उसका स्क्वायर करके देख लो, वो ओड आती है तो हमारा नंबर क्या होगा, ओड ही होगा। अदरवाइज मैंने आपको एक डायरेक्ट बता दिया मेथड, हम यूनिट डिजिट को डायरेक्ट चेक कर लेंगे, यहाँ पे ओड नंबर है तो स्क्वायर भी ओड होगा, इवन नंबर है तो इवन होगा। अब दूसरे को कैसे लिखना है, सेकंड को देखते हैं। यहाँ पे टू एट टू सिक्स, यहाँ पे क्या है, यूनिट डिजिट सिक्स है हमारी, तो यहाँ पे लिखेंगे unit digit of two eight two six is six, so square of six is, six का स्क्वायर क्या होता है, thirty six, and thirty six के अंदर सिक्स क्या है हमारी, इवन वैल्यू है, six is even number, so square of two eight two six is also even number. I hope आपको लिखना आ गया होगा किस तरीके से लिखना है। सिमिलरली यहाँ पे सेवन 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 नाइन का करेंगे, नाइन का स्क्वायर करेंगे तो क्या होगा, एट्टी वन। एट्टी वन के अंदर लास्ट डिजिट क्या है, वन, तो वन क्या है, ओड नंबर, तो इसका स्क्वायर भी क्या आ जाएगा, ओड। सिमिलरली यहाँ पे फोर का स्क्वायर करेंगे तो क्या हो जाएगा, सिक्सटीन, लास्ट डिजिट आएगी सिक्स, और वो क्या है, इवन नंबर है, तो इसका स्क्वायर भी क्या हो जाएगा, इवन। अदरवाइज हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं, जैसे मान लिया इसका लिखना हो, जो मैंने मेथड बताया था थर्ड का कैसे लिखेंगे, सेवन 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 नाइन है तो इसमें लिखेंगे unit digit is odd, Unit digit of seven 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 nine is odd, so square is also an odd number, odd number. आपको दो मेथड बता दिया मैंने, दोनों मेथड में से आप कैसे भी इनको लिख सकते हैं। सिमिलरली यहाँ पे फोर्थ पार्ट में देख लेते हैं, जैसे हमारा eight two zero zero four है तो यहाँ पे लिख देंगे unit digit of eight two zero zero four is even, so square is also an even number. I hope ये चीज़ आपको अब अच्छे से क्लियर हो गई होगी किस तरीके से हम ओड नंबर और इवन नंबर फाइंड आउट कर सकते हैं। कोई डाउट आता है तो आप मुझे यहाँ पे कमेंट कर सकते हैं, अदरवाइज इस चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने क्लासमेट्स को जरूर शेयर करें। नेक्स्ट देखते हैं अपना क्वेश्चन नंबर फोर्थ। अब हमारे पास आता है क्वेश्चन नंबर फोर क्या है, observe the following pattern and find the missing digits. यहाँ पे क्या है, हमारे पास कोई पैटर्न गिवन है, इस पैटर्न की हेल्प से हमें मिसिंग डिजिट्स फाइंड आउट करनी है कि यहाँ पे क्या आएगा। ठीक है, सबसे पहले पे चले हम, इलेवन है, इलेवन का स्क्वायर क्या आ गया वन ट्वेंटी वन हमारे पास। सेकंड वाले पे चलते हैं, क्या है वन जीरो वन का स्क्वायर क्या आ गया हमारे पास one zero two zero one. मतलब देखो यहाँ पे वन और वन के बीच में एक जीरो आई है, तो यहाँ पे भी क्या आ गया वन ट्वेंटी वन के बीच में एक एक जीरो ऐड होगी। वन टू वन था, यहाँ पे भी एक जीरो डाल दी, यहाँ पे भी एक जीरो। ठीक है, सिमिलरली सेकंड इसमें चलते हैं हम, यहाँ पे क्या है वन डबल जीरो वन का स्क्वायर, तो यहाँ पे क्या आ गया देखो, तो यहाँ पे क्या आ गया देखो टू जीरो थी यहाँ पे, तो यहाँ पे भी क्या आ गया वन टू वन के बीच में टू टू जीरो ऐड कर दी। सिमिलरली यहाँ पे देखते हैं अब क्या है, वन और वन के बीच में कितने times zero, one two three four, four times zero है, तो वन और टू के बीच में भी क्या आ जाएंगी four zeros, one two three और फोर। ठीक है, सिमिलरली यहाँ पे टू और वन के बीच में भी फोर जीरोज आ जाएंगी, वन टू थ्री और फोर। कर दिया हमने पैटर्न कंप्लीट। सिमिलरली नेक्स्ट पे चलते हैं, क्या है वन और वन के बीच में जीरोज काउंट कर लो कितनी है, one two three four five six, six zeros है। तो यहाँ पे क्या होगा हमारा फर्स्ट डिजिट जो आएगी वो क्या आएगी वन, बीच में आएगा टू और लास्ट में आएगा वन। और जीरोज कितनी ऐड करनी है हमने, जितनी भी जीरोज हैं, सिक्स जीरोज हैं, one two three four five six. Similarly यहाँ पे one two three four five six. तो ये हो गया हमारा पैटर्न कंप्लीट। I hope ये पैटर्न आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा किस तरीके से हमने कंप्लीट करना है। कोई डाउट आता है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, अदरवाइज नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपना क्वेश्चन नंबर फिफ्थ क्या कहता है।
क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की स्टेटमेंट देखते हैं क्या है। Observe the following pattern and supply the missing number. यहाँ पे भी हमारे पास क्या है, एक पैटर्न गिवन है। उस पैटर्न को देखते हुए हमने क्या करना है, अपने इन फिलिंग the blanks या जो है हमारे पास ये पैटर्न गिवन है, मिसिंग नंबर्स हैं, इनको क्या करना है, कंप्लीट करना है। तो चलिए देखते हैं कैसे करेंगे। यहाँ पे देखते हैं सबसे पहले क्या है, इलेवन का स्क्वायर गिवन है one twenty one, one zero one का स्क्वायर है one zero two zero one. Next है हमारे पास one zero one zero one का स्क्वायर, तो कहाँ तक गया हमारा one zero two zero three zero two zero one. अब उसके बाद देखते हैं हमारे पास, देखो यहाँ पे क्या कितने वंस थे, थ्री वंस थे। नेक्स्ट वाले में कितने हैं, one two three four, four हैं। तो यहाँ पे क्या जाएगा pattern, ten twenty thirty forty, ठीक है। उसके बाद क्या आ जाएगा थर्टी ट्वेंटी और वन। नेक्स्ट वाले में देखते हैं, यहाँ पे देखो one zero two zero three zero four zero five zero, five zero तक गया हुआ है तो फाइव टाइम्स वन आएंगे, one zero one zero one zero one zero one. देखो one two three four five, five times one आ गया हमारा। तो हमारा पैटर्न क्या बन गया, one zero two zero three zero four zero five zero. यहाँ से देखते चलेंगे टेन ट्वेंटी थर्टी फोर्टी आ गया, फिर यहाँ पे फिफ्टी तक है, तो यहाँ पे क्या आ गया one zero one zero one zero one zero one. I hope ये चीज़ समझ में आई है। यहाँ पे देखनी है मैक्सिमम डिजिट फाइव है तो फाइव टाइम्स वन आएंगे। यहाँ पे मैक्सिमम डिजिट फोर है तो यहाँ पे क्या आएंगे फोर टाइम्स फोर, थ्री है तो थ्री टाइम्स वन, यहाँ पे टू है तो टू टाइम्स वन, ठीक है। यहाँ पे भी वन टू वन था तो यहाँ पे भी टू टाइम्स वन है। I hope ये पैटर्न आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। कहीं पे कोई डाउट आता है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। इस टाइप के क्वेश्चंस आपके एग्जाम्स में बहुत कम आते हैं, वैसे आपको पैटर्न देख के आपको फिलिंग the blanks fill करने आने चाहिए। कोई डाउट आए तो मुझे कमेंट करना, अदरवाइज इस चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना और शेयर करना। Thank you students for your love and support. Thanks.